दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों अभी कल की ही बात है, हमारे पास एक कमेंट आ गया और वो बोलते हैं कि साहब तुम जो है महालक्ष्मी महालक्ष्मी करते रहते हो तो तुम पे कृपा क्यों नहीं हो रही है, काहे यूट्यूब पर बैठे हो, हमारा टाइम बर्बाद कर रहे हो, तुम्हें क्यों पैसा नहीं मिल रहा है। तो भैया जी हमने उनसे कहा कि भैया माता रानी ने जितनी कृपा हमें दी है हम भैया उसी में संतुष्ट हैं। अरे भैया हम जिंदा हैं तो आज हम अडानी और अंबानी से ज्यादा अमीर हैं, स्वस्थ हैं, काम चल रहा है अपना, माता रानी कृपा करती रहेंगी और उन्होंने जो काम हमें दिया है उसे हम अच्छे से निभा रहे हैं, अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं भाई साहब वीडियो में, आप रोज देख लो भाई साहब, भले ही कोई ना देखे। इसलिए माता रानी ने हमें काम दिया है कि उनका नाम आगे बढ़ाइए, तो बढ़ा रहे हैं भाई साहब। अब दोस्तों वीडियो की बात करते हैं। रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह खबरें कवर करते हैं, मजेदार एनालिसिस होता है, इसलिए आप हमारे चैनल मजेदार एनालिसिस को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में दोस्तों हम चर्चा करेंगे कि भैया जी जो दलित लोग थे जो कि क्रिश्चियन बन गए और मुस्लिम बन गए, वो आजकल बहुत विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। तो भैया जी भारत सरकार क्या कर रही है, साथ में चीन से निपटने के लिए जो भारत असली चोट कर रहा है उसकी डिस्कशन करेंगे। भारत की जो मिलिट्री स्ट्रेटजी है उसमें परिवर्तन होने वाला है मूलभूत रूप से। साथ में MSP को लेकर भारत और अमेरिका के बीच में भैया भिड़ंत हो गई है WTO के मैदान में, भयंकर लड़ाई हुई है और भारत ने कह दिया जवाब नहीं देंगे तुम्हें अगर उल जलूल सवाल पूछे तो। साथ में भैया जी कल जो है निफ्टी की एक्सपायरी है, तो निफ्टी के चार्ट का एनालिसिस भी करेंगे। ये हमारे फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स के स्टूडेंट्स के बेहद काम का है। अडानी की तरफ से क्लेरिफिकेशन आया है कि भैया जी कर्जा चुकाया है कि नहीं चुकाया है। साथ में पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए भारतीय किसान कितना बेहतरीन काम कर रहे हैं, उन्हें पब्लिसिटी नहीं मिलेगी, अखबारों में उनका नाम भी नहीं छपेगा, लेकिन असली काम वही कर रहे हैं। चर्चा करेंगे आज के इस वीडियो में। साथ में रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के अवसर पर 50% डिस्काउंट मिल रहा है Atmanirbhar investor futures and option course पर। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा अपना पसंदीदा कोर्स। अब दोस्तों ये जो दलित हैं जिन्होंने धर्म परिवर्तन कर लिया, ईसाई बन गए, मुस्लिम बन गए, वो आजकल बहुत विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। देख लो आप फोटो, ये जो है दिल्ली का है भैया जी। क्यों विरोध कर रहे हैं भैया जी कि हमें भी भैया जी रिजर्वेशन का लाभ दो, मतलब दोनों हाथों में लड्डू चाहिए इनको। इन्होंने धर्म परिवर्तन क्यों किया था? क्योंकि इन्हें हिंदू धर्म बुरा लगता था। तो भैया अब तुम्हें क्यों चाहिए है रिजर्वेशन? और हिंदू धर्म में जो भी एस सी, एस टी और ओबीसी हैं उनके हितों की सुरक्षा करना सिर्फ एस सी, एस टी, ओबीसी का काम नहीं है, ये संपूर्ण हिंदू समाज की जिम्मेदारी है कि इनके हितों को प्रोटेक्ट किया जाए, नहीं तो ये लोग खा जाएंगे भैया जी।
आंध्र प्रदेश की जो सरकार है उसने तो Dalit Christians को, दलित ईसाइयों को रिजर्वेशन देने का निर्णय ले लिया है। दूसरी सारी पार्टियाँ एससी एसटी ओबीसी का हक मारने के लिए हाथ फैलाए खड़ी हुई हैं। इसलिए मोदी सरकार जो एससी एसटी ओबीसी के हितों की सुरक्षा में लगी हुई है, हमें उसका साथ देना है। आपका क्या मत है? क्या जो ईसाई हैं, Muslims हैं, उनको SC ST OBC reservation का लाभ मिलना चाहिए अथवा नहीं? इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के जरूर बताएँ। हमारा तो भैया पक्का मत है, नहीं दिया जाना चाहिए इन लोगों को। अगर रिजर्वेशन का बेनिफिट चाहिए तो भैया घर वापसी कर लो, आप आ जाओ घर वापस, सब मिलेगा आपको। नहीं तो भैया जी जो चीज का डिस्कशन संविधान सभा में हो चुका है, उन गड़े मुर्दों को आप मत उखाड़िए, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। इसी बीच भाई साहब जो लोग एसी की जिम में पसीना बहाते हैं, एसी की जिम में एक्सरसाइज करेंगे, एसी कार से जिम जाते हैं, वो ही कहते हैं कि यार बहुत पॉल्यूशन हो रहा है, बहुत गर्मी हो गई यार, ओजोन में छिद्र हो रहा है। अरे तुम्हारे कर्मों से छिद्र हो रहा है। उन्हीं लोगों को, उन्हीं पर्यावरणवादियों को अखबारों में, TV, YouTube, Telegram, Instagram, Facebook पर जगह मिलती है, लेकिन असलियत में पर्यावरण की जो सुरक्षा में लगा हुआ है उसकी भैया कोई बात नहीं होती। आप देखिए किसानों ने कितना बढ़िया काम किया है। भैया जी एलिफेंट हाथी खेत में घुस आता है, अब वो खाए ना खाए, वो चल दिया अगर खेत में तो फसल बर्बाद होना पक्की है। तो किसानों ने क्या किया, अकल देखिए, उन्होंने भैया जी नींबू की बाड़ लगा दी, बायो फेंस लगा दी, लेमन फेंस लगा दी। तो भैया हाथी महाराज अब नहीं आ पा रहे खेत में। साथ में आज की डेट में मंडी में जाते हैं भैया जी, दस रुपया के दो नींबू मिल रहे हैं, जल्दी ही दस रुपए का एक नींबू मिलेगा, गर्मी चढ़ने दो आप। तो पॉइंट ये है कि किसानों की आय भी हो रही है, आम के आम और गुठलियों के दाम, पर्यावरण की सुरक्षा हो रही है, वन्य प्राणियों की सुरक्षा हो रही है, सब कुछ हो रहा है भाई साहब। ये है असली काम जो कि वो व्यक्ति कर रहा है जिसे पब्लिसिटी की कोई चाह नहीं है, जिसका कभी कोई डिस्कशन किसी अखबार में कभी नहीं होगा। इसी बीच दोस्तों ये इतिहास की बात है, आपको शायद जानकारी हो, पेशवा बाजीराव ने कहा था कि जब भी हमला करना हो तो सीधा हमला करना, सीधा हमला करना, जैसे कि किस्मत हमला करती है। हमने पेशवा बाजीराव की बात नहीं मानी तो दंड किसे मिलेगा? हमको ही मिलेगा, और मिला है पिछले पचहत्तर सालों में। लेकिन अब जो है इतिहास बदल रहा है आपके सामने। देखिए चीन हो गया और साम्राज्यवादी यूके हो गया, इन्होंने जानबूझ के पाक को पैदा किया। क्यों किया? ताकि India जो है Pakistan में उलझा रहे और ये गुलछर्रे उड़ाते रहें। ये Pakistan से और ये दोनों Pakistan के जरिए भारत से अपना काम निकलवाते रहे। दोनों हाथों में लड्डू थे इन लोगों के भाई साहब, और इस ट्रैप को बिछाया था इन लोगों ने, और उसी ट्रैप में, स्ट्रेटेजिक ट्रैप में हम फंस गए। क्यों फंस गए? ये किसकी विरासत है? ये है नेहरू गांधी परिवार की विरासत। किसी अयोग्य व्यक्ति को अगर पदभार मिल जाए, कार्यभार मिल जाए, तो यही होता है। भैया जी नेहरू को प्रधानमंत्री तो बनना नहीं था, पूरा देश, अरे भैया पूरी कांग्रेस पार्टी चाहती थी कि सरदार पटेल प्रधानमंत्री बने, बट गांधी जी ने कृपा करके नेहरू को भैया भारत के ऊपर थोप दिया। आज तक हम जो है परिणाम भुगत रहे हैं भैया जी, उसका कितना हर्जाना भुगतेंगे भैया जी, कितनी पीढ़ियों को नुकसान हो गया है। लेकिन भैया जी छोड़ो, कल की बात है, कल की बात पुरानी। आप देखिए मोदी साहब क्या कर रहे हैं, बहुत हो गया Pakistan, let's bypass Pakistan, directly focus China and UK. अब हम डायरेक्ट हमला कर रहे हैं, सीधा हमला करते हैं, जैसे किस्मत और पेशवा बाजीराव करते हैं। और दोस्तों हम तो पेशवा बाजीराव की बात बार बार करते रहेंगे। कारण ये है भैया कि जब पूरे बुंदेलखंड के ऊपर मोहम्मद बंगश का आक्रमण हो रहा था, बहुत बड़े गवर्नर थे वो भैया जी मुगल साम्राज्य के, बहुत शक्ति थी उनकी, वो राजा छत्रसाल को हराने वाले थे, तब बुंदेलखंड को बचाया था बाजीराव ने। इसलिए जब हम पेशवा बाजीराव का नाम लेते हैं तो भैया जी हम जो है अपना जो कृतज्ञता है उसको जाहिर करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। पता नहीं भैया जी आज हमारा नाम क्या होता अगर पेशवा बाजीराव ना होते, हम ये वीडियो भी ना बना रहे होते। आपको अंदाज लगा लो आप, हम आज कौन होते अगर पेशवा बाजीराव आज से तीन सौ साल पहले नहीं होते। इसलिए भाई साहब बहुत बहुत धन्यवाद। अब दोस्तों चीन भारत से आगे क्यों है? क्योंकि चीन में कॉस्ट कम है। मेन क्या है, उन्होंने सड़कों का निर्माण करवा लिया और इंफ्रास्ट्रक्चर रेलवे अच्छा है उनके यहाँ। लेकिन हमारे यहाँ भैया ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट थर्टीन परसेंट है, इसलिए हमारा माल दुनिया में महँगा बिकता है। लेकिन अब भारत सरकार क्या कह रही है, नहीं तेरह से घटा के सात दशमलव पांच कर दो, और अगर ये हो गया तो हमारा माल अपने आप दुनिया में सस्ता बिकेगा, हमारा एक्सपोर्ट बढ़ जाएगा। तो इसीलिए जो रोड वगैरह बन रही हैं वो भैया जी फालतू में नहीं बन रही, वो भारत की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए काम हो रहा है। नितिन गडकरी साहब को हृदय से साधुवाद भाई साहब। इसी बीच भाई साहब अडानी की तरफ से स्टेटमेंट आया है। अब पता नहीं भैया जी आजकल के जमाने में दो दिन बाद ये ट्वीट कर रहे हैं, ऐसे कैसे काम चलेगा, शेयर तो पिट गया ना भैया इस बीच में। इनका कहना है कि साहब हमने तो कर्जा चुका दिया, प्लेज्ड जो शेयर हैं, जो शेयर गिरवी धरे हैं वो रिलीज हो जाएँगे, डेटा में वो रिफ्लेक्ट तिमाही के अंत में हो जाएगा, टाइम लगेगा। इस बीच जो विदेशी मीडिया है उन्होंने डेटा पढ़ लिया कि अभी अपडेट नहीं हुआ, उन्होंने खबरें छाप दी, शेयर टूट गया भाई साहब। तो विदेशी मीडिया जो कर रही है वो तो उनकी साजिश है, वो हमें सब पता है, और उस साजिश के खिलाफ हम अडानी का सपोर्ट कर रहे हैं, हम अडानी के साथ चट्टान की तरह खड़े हैं। लेकिन हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनसे हम ये बात कह रहे हैं कि इस पूरे घटनाक्रम से हमें सीखना है कि जिस कंपनी ने प्लेजिंग करी हो उससे हमें दूर रहना है। Only for the simple reason कि प्लेजिंग वाली कंपनियों में ये फालतू की चिकल्लस लग रहती है हमेशा कि भैया जी तुमने कर्जा चुकाया कि नहीं चुकाया, कितना चुकाया, कब चुकाया, कब गिरवी हटोगे। अरे भैया जी पैसा कमाना है बट विदाउट एनी टेंशन कमाना है। प्लेजिंग देखना हमने बताया है, और गिरवी अगर शेयर रखे हैं तो महालक्ष्मी जी कह रही हैं भैया जी निवेश मत करो, फिर भी आप निवेश करोगे तो भैया जी दिक्कत आ जाएगी आपको। इसलिए जिस कंपनी में प्लेजिंग का पी हो, ना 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 भैया जी हमें पैसा नहीं बनाना तुमसे, हम तो गरीब अच्छे हैं, हम तो गरीब अच्छे हैं, पैसा बनाएंगे तो उन कंपनियों में जिनमें ये प्लेजिंग व्लेजिंग की टेंशन ना हो। अब दोस्तों देखिए, भारत में MSP दी जाती है, ठीक है भाई साहब। अब ये बात नागवार गुजर रही है अमेरिका को और ब्रिटेन को, कनाडा वनाडा को, खुद अपने देश में subsidy देते हैं और हमारी subsidy को लेकर इनके पेट में भैया जी गुड़गुड़ हो रही है। क्यों भाई साहब, क्या खा लिए थे? मतलब क्या बोल रहे हैं कि भारत जो है जवाब नहीं दे रहा है कि एफसीआई के गोदाम में कितना पब्लिक स्टॉक है। मतलब हम तुम्हें क्यों बताएं भैया, क्यों बताएं? जितनी जानकारी देनी थी हमने दे दी है, छान मारो उन डॉक्यूमेंट्स को, अननेसेसरी डॉक्यूमेंट नहीं देंगे, जानकारी नहीं देंगे भाई साहब। ये भारतीय खाद्य सुरक्षा का सवाल है भैया जी, ये किसानों का मामला नहीं है। आप ये समझो कि MSP MSP चल रही, हमारा इश्यू नहीं है, ये किसानों से जुड़ा हुआ है ना भैया। अगर एफसीआई में गोदाम में माल नहीं होगा तो हमारी जो गेहूं, चावल, मक्का वगैरह सबके दाम बढ़ जाएंगे अपने आप, अपने आप कालाबाजारी मुनाफाखोरी चालू हो जाएगी। तो भारत सरकार न केवल किसानों का बल्कि आम भारतीय उपभोक्ता का हित सुरक्षित कर रही है। WTO सुना रहा है भैया, सुना लो तुम्हें जो सुनाना हो, हम नहीं जवाब देंगे। कारण ये है भैया जी कि आज इनको डेटा दिया, कल ये कहेंगे साहब भारत जो है जरूरी डेवलपिंग कंट्री है, विकासशील देश है, लेकिन भारत जो है subsidy गलत दे रहा है, इन पर जो है कानूनी कार्रवाई करो। हम इनसे कहते हैं कि तुम्हें subsidy इतनी बुरी लग रही है तो पहले अपने देश की हटाओ, आप विकसित राष्ट्र हो, इनके जाके किसान देखो भैया, हमने तो देखे हैं किसान इनके भैया जी बहुत अमीर लोग होते हैं। एक एक किसान के पास हजार हजार, दो दो, दस दस हजार एकड़ जमीन होती है भाई साहब, जमीन की कमी है नहीं इनकी। पुरानी सभ्यताओं को मार मूर के उनकी जमीन दाब ली इनने, इनके पास जमीन की कमी है ही नहीं। अरे हमारा किसान तो छोटा है, उसे तो मदद देना पड़ेगी भैया जी, इसलिए डेटा नहीं देंगे, डेटा नहीं देंगे, जितना जरूरी है जितना देते आए हैं देते रहेंगे, उसमें जो छानबीन करनी है कर लो, एक्स्ट्रा डेटा ना मिलेगा भैया। अब दोस्तों निफ्टी के चार्ट का डिस्कशन करने के पहले हमारे साथ मिलके बोलिए जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी। देखो आप अभी तक नहीं बोले भैया जी, बोलिए जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी, जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी। आज महालक्ष्मी जी की जय बोलेंगे, कल दुनिया आपकी जय बोलेगी। बोले क्यों? बोले इसलिए कि महालक्ष्मी जी ने पंद्रह दिन पहले बता दिया था कि बेटा सोलह आठ सौ का सपोर्ट है, सत्रह दो सौ का रेजिस्टेंस है। और आज देखो कल एक्सपायरी आने वाली है और ये सपोर्ट होल्ड हो रहा है, ये रेजिस्टेंस होल्ड हो रहा है। पिछले 10-15 दिनों से निफ्टी उसी रेंज में फंसा हुआ है। क्यों भैया? फाइनेंशियल ईयर क्लोज हो रहा है, मार्केट में वॉल्यूम नहीं है, लिक्विडिटी नहीं है, क्या गुजर रहा है? घड़ी टिक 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 टिक, सिर्फ टाइम पास हो रहा है, थीटा थीटा डीके हो रहा है। हमारे स्टूडेंट्स ध्यान से सुनिए, ये थीटा स्कैल्पिंग हमने आपको सिखाई है भैया। ये नारायणी समय है, नारायणी समय भगवान श्री कृष्ण का समय है, इसलिए इसका लाभ उठाइए। पेपर ट्रेडिंग आप में से जो लोग कर रहे हैं उन्हें हमारी तरफ से अभी से बधाई। एक दिन और बचा है एक्सपायरी में, देखते हैं मार्केट क्या इसी रेंज में रहता है। अगर रहेगा तो महालक्ष्मी जी की कृपा पक्की है, पक्की है। इसी बीच दोस्तों आप में से जो शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं वो फोकस कीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स पर, जिसमें हम सिखाएंगे बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी। ये एक ऐसी रणनीति है जो युद्ध के मैदान में भी चली है, शेयर मार्केट में तो दौड़ेगी। सिखा देंगे आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स के माध्यम से। साथ में आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी वो आप पढ़ लीजिए आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। आचार्य चाणक्य का तो नाम ही काफी है, स्ट्रेटजी भी ऐसी है कि हर स्थिति में, हर स्थिति में आपका मुनाफा पक्का है। चाणक्य सीरियल देखे हो आप नहीं देखे हो? उसमें आपने देखा होगा आचार्य जी रणनीति ऐसी बनाते थे कि उन्हें पता होता था कि दुश्मन कब, कहां, कैसे, क्या करेगा, और वो पहले से ही तैयार होते थे। ऐसे ही नहीं आज भी नाम चल रहा है उनका। तो वही स्ट्रेटजी आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी हमने पढ़ाई है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। 50% डिस्काउंट यदि आपको प्राप्त करना है रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के अवसर पर, तो आपको कोड देना होगा जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी व्हाट्सएप पर। ये कोड देंगे, डिस्काउंट एप्लीकेबल हो जाएगा, लाभ उठाइए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।